नमस्कार दोस्तों आप सभी काईबाप्र से बहुत बहुत शौगत करते हैं जी आँ दोस्तों मत्विति सिक्षक भरती 2018 में जो भरती आने वाली है जूकि अगस्त माय में आ रही है तो दोस्तों उसको लेकर कुछ नियम आये हैं तो पांच ऐसे कारणों से कुछ लोग परिक समलेते नहीं हो सकते हैं तो आपके लिए जानना काफी अवशख है क्या आप इन पांच कारणों में तो नहीं आ रहे हैं तो आप इन तो चलिए दोस्तो वीडियो श्टार्ट कर लेते हैं दोस्तो पहला जो कारण है इस कारण से भी आप बंचित रह सकते हैं इस परक्षा में समझते हैं उनने अभ्यार्टियों के चैन के लिए भी शासन अपने बिवे का अनुशार बचार कर सकेगा जो अन्य था आहे हूँ किन्तु जिन्होंने ऐशे बिदेशी विश्विद्याला से उपादी प्राप्त की हो जो की शासन दौार निर्दिश्ट रूप से मानतर प्राप्त विश्विद्याला ना हो अगर आपने ऐसे विश्विद्याला से बीएड डीएड या आपने बीए जो की मानतार प्राप्त विश्विद्याला ना हो जिनकी मानतार रद्द की गई हो अगर आपने ऐसे विश्विद्याला से प्राप्त की है दिग्री तो आप भी बंचित रह सकते हैं दोस्तों दूसरा जो कारण है कोई भी अब्यारती जिसने विभाय के लिए नीत की गई नियुम्तम आयुशे पूर्ग विभाय कर लिया हो किसी भी सेवा या पत्पन नुक्ति के लिए पातन नहीं होगा। अगर दोस्तों आपने जो नियुम्तमर आयुसीमा बताई गई यानि 18 साल लड़की की उम्र और 20 साल लड़के की उम्र से पहले अगर लड़के या लड़की ने सादी की है तो वो इस प्रिक्छा में सम्मलित नहीं हो सकता साफ लिखा है तो दोस्तों तीसरा कारण जानते है अगर आपर किसी भी बाल अपराद का केश दर्ज है तो आप उस प्रिक्छा के लिए पात नहीं होगे जो की आने वाली है अगस्त माहे में इसकी नोटिपिकिशन आनी की संभावना है तो दोस्तों चौता जो कारण है उसको समझते चौता कारण है कोई भी अभ्यारती जि इसकी दो या अधिक जीविस संतान हो दो अगर जीविस संतान है यदि उनमें से एक का जनम एक का जनम 26-2001 को हुआ हो तो उसके पश्यात हुआ हो या किसी सेवा या पतपर निपते के लिए पात नहीं होगा अगर आपकी दो संतान है हो उसमें से एक का जनम 26-2001 को हुआ ह या इसके पश्यात हुआ हो तो आप किसी भी प्रिक्षा जो आने वाली स्चक पातर प्रिक्षा है उसमें सम्मलित नहीं हो सकते हैं पांचमा वह सबसे बड़ा करण अगर आपकी उम्र जो है कीस बर्स से कम है तो भी आप इस प्रिक्षा में सम्मलित नहीं हो सकते और दोस्तो B.A.D.E.D. भी अनिवार कर दी, यहां देखें, सम्मनित बिसाय में दूत्य सेनी में इसनात कुत्तर उपादी, और B.A.D.E.D. आपको अनिवार है, बर्ग एक के लिए, तो दोस्तो बर्ग दू के लिए 21 वर्स इसके लिए अनिवार कर दी है, कि 21 वर्स आपकी कम नहीं होना चाहिए उम्र और सम्मदत बिसाय से आपकी ग्रेजिएशन कम्पलीट हो वह भी पचास परतीसत अंकों के साथ साथ में बी एडिया डिया डिया डिपलोमा मांगा गया है आप काफी लोग कहना है कि बी एडिया अनवार नहीं है क्या है के नहीं तो भाई यहां बता दें आपको देख सकते हैं आप खुद कि धो वर्स यह डिपलोमा आपको वह भाग को लिए बर्ग नहीं होंगे साथ में कम से पचास परतीसत अंकों के साथ आपने जो हाई शेक इंडी प्रिक्षा है वो पास की हो साथ में ढियेड या बीएड हो अप कापी लोगों की कमेंट है क्या बीएड चलेगी बर्ग तीन के लिए बिल्कुल चलेगी बर्ग तीन के लिए बीएड अनवारे हो गई है जो कि कक्षा 1-5 के लिए होगी लेकिन V8 के साथ आपकी graduation 50-30 अंकों के साथ होना आवशक है अगर आप बर्ग 3 के लिए apply कर रहे हैं D8 के साथ तो आपकी high check नी प्रिक्षा मांगी जाएगी और अगर आप बर्ग 3 के लिए apply कर रहे हैं D8 से तो आपकी सिना तक मांगी गई है जो कि 50-35 अंकों के साथ complete होना आवशक है तो दोस्तो ये ती वो जान गई जो आने वाली सिक्षक पाता ता प्रिक्षा 2018 जो कि अगस्त माए में आने वाली इसका notification जिसकी गोष्ण मानने मुक्कमंतरी जी ने की है अगर आपको दोस्तो वीडियो अच्छा रहा है तो प्रिस लाइक करें अपने दोस्तों को जरूँ शेयर करें और दोस्तो अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्रिस चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में बेल आइकन को तबाइए ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोडिबी किसन आपको सबसे पहले बिल सकी